जिनों से जो गटनकम विधान सभा के अंदर चल रहा है उस सारे गटना क्रम की जानकारी महामहिम राज़ापाल महोदे जी को आमने दी है और खास्तोर से जिस तरह से बिधान सभा के अध्यक्ष महुद्य जी ने विपक्ष के साथ बहवार किया है और जो रुख अपनाया है उस संदर में आमने जानकारी दी है बजट सतर हिमाचल प्रदेश में आजकल चला है बिधान सभा में और बजट सतर में जो कट मोशन पर चर्चा होने के बाद जब मंतरी विभाग का उत्तर देते हैं उसके बाद कट मोशन पर वोटिंग होती है और वोटिंग के सबाए अगर वाइस वोटिंग ऑपोजिशन वालों को कर्विंसिंग ना लगे तो वहाँ डिविजन आफ वोट जो है वो मांगने का अधिकार है और हमने उसी के लिए आगरे किया था लेकिन दो बार आगरे करने के बाफ़ जूद भी हमारी बात को नहीं सुना गया होस को एरजौन कर दिया गया और ऐसी सूरत में जब सारी चीजों को ले करके हम अध्यक्ष मोदे जी से मिलने के लिए सारे विधायक जा रहे थे तो मार्शल खड़े कर दिये और मार्शल खड़े करके विधायकों के साथ जो जिस परकार से बेवार हुआ है जख्य मुक्य हुई विधायक गायल हुई है गायल हुए है गले से पकड़ लिया विधायकों को मार्शल के माद्यों से यह आज तक हमाचल परदेश की विधायन सबके अंदर कभी नहीं हुआ और उसके बाद जब हम उनको मिलने के लिए उनके आफिस में प्रवेश किये तो अदेक्स मोदे मुक्र जाते हैं कहते हैं कि हमने तो आदेश कीये ही नहीं है मार्शल किसने लगाए और जो सेक्योटी इंचार्ज है वो बोलते हैं कि हमको स्पीकर साब के आदेश है तो ये सब दुर्भाग्य पून पर सिती है और दूसरी बात में इस बात को ले करके जरूर कहना चाहता हूं जो घटना करम घटित हुआ है इमाचल परदेश में राजय सबा के चुनाप के परिणाम आने के पश्चात भारती जनता पार्टी के हमारे जो परत्याशी थे बड़े बहुमत में थी उसके बावजूद भी जीते हैं और सभाविक रूप से जो जीतने के जो सारी चीज़ें गटना करम जो घटित हुई हैं सब महाँ पर उसमें अगर हम देखें तो वर्तमान में कॉंग्रेस की सरकार को सत्ता में रहने का कोई अधिकार नहीं है यही पर जो जानकारी हमने इस संदर में खास तोर से जो घटना करम घटित हुआ पिछले दिनों में उसके बारे में अपनी जानकारी जो है हमने महाम मिराज जपाल मोदेजी को देखें नहीं हमें कई तरह की कई तरह की एप्रिहेंशन है कि जिस परकार से वार विधान सबादेक्ष का है वह हमारे विजायकों को सस्पेंट कर सकते हैं ताकि कॉंपरिटिवली बजट को पारिद किया जा सके यह भी एक शंका है जो हम जाहिल कर रहे हैं और उसके अलाबा मुझ विजायकों को नोटिसी दिये हैं कि जो इस ने वोट दिया है और उनको नोटीस करके आपके ओपर जो हमारा अबyrग बज़े का समयत है कि या उसमें तो उसमें जो डिफेक्शन लौव है जो एंटिफेक्शन लौव है उस पर उनने कहा कि आपके खिलाब कारवाई क्यूं उनको डेड़ बज़े बुलाए गया है तो उनको सस्पेंट करने की उनकी और से जो मनशा जाहिर की जारी है वो भी एक संभाव में और ऐसे में बहुत सारी चीज़ों को वो करने जा रहे हैं जो की नियम के मताबिक नहीं है राज्य सबा में नमबर वन विप जारी नहीं होत हैं कि अगर आपने क्रॉस वोटिंग किसी ने भी की तो वोट इन्वैलिड माना जाएगा लेकिन उसमें इलेक्शन कमिशन ने डारेक्शन दी इसमें फिर वो चूप होगे उसके बाद को जवाब ने दिया और उसके बाद अब जब इसमें जो है वो दल बदल कानून का को इसके बावजूद भी विधायकों को प्रताडित करके तंग करके उनको परिशान करके इस परकार के कारवाई करने की दिशा में वो आगे बढ़ रहे हैं और मैं समझता हूं यह उनकी बखलाट है और कॉंग्रेस की सरकार हमारी बज़ा से नहीं अपने कारून से संकट मैं इतने इतने हैं कि इतने विधायक हैं सर्फ जो आपनों की टच में हैं जो चेक जन्होंने क्रॉस वोटिंग कि उनके अलावा भी कितने नंबर्स इन सारी चीज़ों को ना पहले बताते हम ना आउंट आएंगे लेकिन इतना मैं जुरूर कहना चाहता हूं कि मैं इतना जुरूर कहना चाहता हूं कॉंग्रेस जो है वो मैंडेट खोचुकी है जाएंगे दिविजन और नहीं मिलता है तो अगला कदम क्या हूं अगला कदम उसके बाद पार से करेंए तिसनों के साथ चाह करने के बाद आए जाएंगे जाएगे सब्सक्राइब जो टेस्स वही होता है बज़ेट पर वाकर डिविजन मंगा जाता है तो वह वही होता है थैंक्यों प्लिज थैंक्यों